जय बोलो देवादिदेव एक हजार आठ श्री भगवान महावीर स्वामी की
जय जय जय।
अहिंसा परमो धर्म की
जय जय जय।
परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की।
जय जय जय। परम पूज्य महामना मुनिराज प्रमाण सागर जी महाराज की, पंचवाले त्रिशी राज्यों की।
एक आदमी अपने गांव से दूसरे गांव की ओर जा रहा था। रात अंधेरे में ही वो घर से निकल पड़ा था। रास्ते में उसे एक ठोकर लगी और एक पोटली नुमा वस्तु उसे दिखी। उसने उस पोटली को उठाया, टटोल कर देखा तो उसे लगा इसमें कुछ गोलियां हैं, कांच की गोलियां हैं। पोटली लेकर आगे बढ़ा। रास्ते में नदी पड़ती थी, पानी अधिक था। नाविक की प्रतीक्षा में वो वहीं बैठ गया। समय पास करने के ख्याल से उसने अपनी पोटली से एक गोली उठाई, नदी के धार में फेंका, छपाक की ध्वनि हुई। कुछ पल के लिए वो आनंद में खो गया। थोड़ी देर बाद उसने दूसरी गोली भी उसी में फेंका और यूं कर कर पूरी पोटली खाली हो गई। आखिरी गोली उसके हाथ में थी। तब तक पर्याप्त उजाला भी हो चुका था। उसने कहा कि इन गोलियों ने मेरा बड़ा साथ दिया है, देखो तो सही। लेकिन जैसी ही उसकी नज़र पड़ी तो आंखें फटी रह गई। हाय, ये मैं क्या कर डाला, जिन्हें गोली समझकर मैंने नदी में फेंका, ये तो बेशकीमती हीरा है। हाय, मैंने क्या कर दिया। उसे अपने किए का पश्चाताप हुआ, लेकिन फिर भी उतना अभागा नहीं रहा। मन में सोचा, काश इस आखिरी कली को भी, गोली को भी मैं फेंक दिया होता तो मेरा क्या होता। धिक्कार है मुझे जो मैंने सब कुछ व्यर्थ कर दिया। काश ये उजाला पहले हो गया होता, मेरी दृष्टि पहले इन पर पड़ गई होती तो आज मैं माला माल हो गया होता।
घटना सुनकर उस व्यक्ति की बुद्धि पर आप सबको तरस आ रहा होगा। आ रहा है कि नहीं? है ना? वो आदमी कौन है? कौन है? हाँ, सबके भीतर वही आदमी है। हम सबको ये मनुष्य जीवन मिला और जीवन की जो साँसें मिली है वो एक रत्न की पोटली से कीमत कम कीमती नहीं है, बल्कि उससे भी रत्नों की तो फिर भी कीमत है, जीवन का कोई मूल्य नहीं, वह अमूल्य है, मूल्य देकर खरीदा नहीं जा सकता। लेकिन हम अपनी सांसों को व्यर्थ कर रहे हैं। चार बातें आज आप सबसे करूंगा। अर्थ, व्यर्थ, अनर्थ और परमार्थ। अर्थ, व्यर्थ, अनर्थ और परमार्थ। अर्थ का अर्थ क्या है? अगर हमने प्रयोजन की पूर्ति की तो अर्थ है, नहीं तो सब व्यर्थ। थोड़ा सोचो, मुझे ये जीवन किस अर्थ मिला, किस लिए मिला, मेरे जीवन में ये जो संयोग मुझे प्राप्त हुए हैं क्यों मिले, मेरे साथ जो संसाधन जुड़े हैं वो क्यों मिला, कभी विचार आया? किसके लिए? केवल मौज मस्ती के लिए, केवल भोग विलास के लिए, केवल भागम भाग के लिए, केवल आपाधापी के लिए, किस लिए? अगर इन्हीं के पीछे लगे रहोगे तो एक दिन तुम्हारा जीवन रीत जाएगा, हाथ में कुछ भी हासिल नहीं होगा, सब व्यर्थ हो जाएगा। अपने अंतर मन की समीक्षा करके देखो, मैंने अपने जीवन को कोई अर्थ दिया या व्यर्थ गंवाया। अगर मैंने अपने जीवन को सही दिशा दी है, जीवन के मूलभूत प्रयोजन को पूर्ण करने के दिशा में कुछ किया है, तब तो मेरे जीने का कोई अर्थ है, अन्यथा क्या है? क्या है? थोड़ा जोर से। हाँ, माइक मेरा खराब, आप लोगों का तो ठीक है।
हम कहाँ हैं? आपसे पूछता हूँ, तुम्हारे घर में कोई भी चीज़ थोड़ी सी भी वेस्ट होती है, तकलीफ होती है कि नहीं? हाँ, होती कि नहीं? गाड़ी भी चलाते हो तो फालतू फ्यूल वेस्ट ना हो, इसका ध्यान रखते हो, रखते हो कि नहीं? कहीं भी कोई भी कार्य हो वो वेस्ट ना हो, व्यर्थ ना हो, इसका आपको ख्याल रहता है, रहता है कि नहीं रहता है? दुनिया की चीज़ें व्यर्थ ना हो, इसके लिए तुम बहुत सावधान हो। जीवन व्यर्थ ना हो, इसके प्रति सावधानी कब लाओगे? मेरा जीवन जो पल पल वेस्ट हो रहा है, व्यर्थ हो रहा है, इसके प्रति सजग और सावधान कब होगे? पहचानो अपने जीवन के मूल्य को, जानो अपने जीवन के महत्व को, समझो अपने जीवन के गौरव को और स्वीकार करो अपने जीवन की गरिमा को। जब तक अपने जीवन के मूल्य, महत्व और गौरव गरिमा को आप नहीं समझते, नहीं स्वीकारते, नहीं जानते, नहीं पहचानते, तो आप अपने जीवन को सही दिशा नहीं दे सकते। मैं आपसे पूछता हूं, हमारे जीवन में हमारी श्वासों का कोई रोल है कि नहीं? बोलो, है? जिंदगी में सबसे कीमती क्या है? सांसें, है ना? है कि नहीं है? कीमती चीज को संभाल कर रखना चाहिए कि नहीं? बोलो, संभाल के रखना चाहिए। तुम्हें कभी ऐसा लगता है कि मेरी एक एक सांस कीमती है और मैं एक भी सांस को व्यर्थ न जाने दूं? बोलो। श्वास की कीमत तब लगती है, तब समझ में आती है जब श्वास अवरुद्ध होने लगती है, ऑक्सीजन लेना पड़ता है। तब समझ में आता है कि मेरे जीवन में मेरी सांसों का रोल क्या है। मनुष्य को भी अपने जीवन का मूल्य और महत्व तब समझ में आता है जब मौत सामने आकर के खड़े हो जाती है, तब मुख से एक पीड़ा प्रकट होती, हाय मैं कुछ कर न सका, हाय मैं कुछ कर न सका। तुम्हारी झोली खाली हो रही है, एक दिन रीत जाएगी, कोई भी श्वास तुम्हारी आखिरी श्वास बन जाएगी, जीवन का कोई भी क्षण तुम्हारा अंतिम क्षण बन जाएगा। उस घड़ी तुम क्या करोगे? अपने लेखा जोखा का कभी विचार किया? कहाँ हो तुम?
सब व्यर्थ जा रहा है। संत कहते हैं, जीवन को व्यर्थ मत गंवाओ, उसके अर्थ को समझो। आज हम लोगों ने एक मार्ग पकड़ा। क्यों पकड़ा? क्योंकि हमें जीवन की वास्तविकता का पता लगा। गुरु कृपा से दिशा मिली, दृष्टि मिली, हम चल पड़े। हमने लक्ष्य दी बनाया कि नहीं, हमें अपने जीवन को सार्थक बनाने के लिए अब परमार्थ से जुड़ना है। यही मेरे इस मनुष्य जीवन का अर्थ है। हम लोग निकल गए, आज हमारा मार्ग यहाँ है। आपसे पूछता हूँ, आप कब चेतोगे? कब वो घड़ी कब आएगी? जीवन का वो टर्निंग पॉइंट कब होगा? कभी विचार किया? यूँ ही आता रहा, यूँ ही जाता रहा, लाख चक्कर चौरासी के खाता रहा, यूँ ही आवागमन के उलट फेर में व्यर्थ हीरा जन्म तू गंवाता रहा, यूँ ही आता रहा, यूँ ही जाता रहा। आप लोग ये गीत गाते हैं। एक दिन कहानी खत्म हो जाएगी, फिर क्या होगा? इसलिए अपने इस मनुष्य जीवन के अर्थ को समझिए। यह जन्म हुआ किस अर्थ हो, समझो जिसमें कुछ व्यर्थ न हो। व्यर्थ नहीं होगा। हर पल मनुष्य को यह समझना चाहिए कि मैं कौन हूँ, मेरा क्या है, मुझे क्या करना है, मैं क्या कर रहा हूँ। ये सवाल अपने मन से पूछोगे तो तुम्हारे जीवन का अर्थ तुम्हें दिखेगा। तुमने अपने जीवन का अर्थ क्या माना? खूब धन दौलत कमाना, खूब पद प्रतिष्ठा पाना, खूब भोग विलास करना, खूब मौज मस्ती करना, क्या इसीलिए जीवन है? बोलो, किस लिए जीवन है? बोलो। मुश्किल तो यह है कि तुम लोगों को सब पता है, पता नहीं होता तो जल्दी कल्याण हो जाता है। <coughs> पता नहीं होने वाले का कल्याण जल्दी होता है, पता होता उसको बड़ी दिक्कत होती है। काश जिसे हम मानते हैं उसे स्वीकार लेते।
स्वीकार लेते, अपने जीवन की दिशा को आगे बढ़ाने की कोशिश कीजिए। सम्यक दर्शन की प्राप्ति का मतलब ही यही है, जीवन के मर्म को जानना, उस पर भरोसा करना। तो अर्थ को समझिएगा, व्यर्थ नहीं होगा। तो पहला प्रयास, मुझे अपना जीवन व्यर्थ नहीं गंवाना है। पर कुछ लोग तो इससे भी आगे हैं, वे अर्थ तो समझते ही नहीं, अनर्थ कर डालते हैं। व्यर्थ और अनर्थ में क्या अंतर है जानते हैं? अर्थ, व्यर्थ, अनर्थ और परमार्थ, चारों को मैं एक उदाहरण से बताता हूं। दूध दूहना ये अर्थ है। गाय से दूध का दोहन न हो तो वो गाय के लिए भी तकलीफ देह होगी। दूध को हमने दूह लिया, एक अर्थ था, लेकिन उस दूध का उपयोग नहीं करना वे व्यर्थ हो गया, पड़ा पड़ा फट गया। क्या हो गया? व्यर्थ। आप दूध तो लाए, ढंग से गर्म भी नहीं किया, अच्छे से ढका नहीं, यूं ही छोड़ दिया, जैसा केयरनेस होना चाहिए वैसा नहीं हुए, आप केयरफुल रहे नहीं, केयरलेस हो गए, तो अब क्या हो गया? दूध फट गया। ये क्या हुआ? व्यर्थ। लेकिन दूध को ढोल देना, ये क्या हुआ? क्या हुआ? दूध को ढोल देना अनर्थ। न खुद प्रयोग किया, न किसी को करने दिया, न खुद लाभ लिया, न किसी को लेने दिया, ये है अनर्थ। और दूध को जमा कर, नवनीत बनाकर, मंथन करके नवनीत निकाल कर घी बना लेना परमार्थ है। अनर्थ से बचो। इस मनुष्य जीवन को पाकर के यदि तुमने ज्यादा धर्म नहीं किया तो जीवन व्यर्थ गया, लेकिन पाप में निमग्न हो गए तो अनर्थ है। नरकों में जाकर के सड़ना पड़ेगा, कितने भव की बाधाओं को सहना पड़ेगा, कहा नहीं जा सकता। इसलिए इस अनर्थ से बचो। अपने जीवन में मुझे कोई अनर्थ नहीं करना है, ये धारणा पक्की बनाओ। कदाचित मैं परमार्थ की दिशा में आगे न बढ़ सकूं तो उतनी चिंता की बात नहीं है, पर पाप के मार्ग में न बढ़ूं, इतनी सावधानी तो होनी ही चाहिए। मैं अपनी गाड़ी को आगे न बढ़ा पाऊं तो कोई फिक्र नहीं, लेकिन रिवर्स में तो मेरी गाड़ी नहीं आनी चाहिए। ऊपर न चढ़ सकूं तो कोई बात नहीं, जहां हूं वहीं टिका रहूं, कम से कम नीचे गिरने से तो अपने आप को बचा लूं। ये समझ अपने अंदर होनी चाहिए।
तब इस मनुष्य जीवन की सार्थकता होगी। तो उस अनर्थ से अपने आप को बचाइए। बहुत सारे लोग हैं जो मनुष्य जीवन को पा करके व्यर्थ गंवाते हैं और बहुत सारे लोग हैं जो अनर्थ करते हैं, दुर्गतियों के पात्र बनते हैं। हमें ऐसा अनर्थकारी कर्म नहीं करना है, ये समझ अपने भीतर विकसित कीजिए। जहाँ तक बने मैं पाप से बचूँगा, कम से कम गंभीर, संगीन और अनावश्यक पापों से तो प्रतिज्ञापूर्वक दूर हटूँगा। हम लोग जिस परंपरा में जन्म लिए हैं, हमें जन्म घुट्टी में ये संस्कार दिए गए मध्य मांस मधु के त्याग का, यानी एक प्रकार की हिंसा से विरति का, हिंसा से दूर हटने का, क्योंकि हिंसा पाप है और वह अनर्थ का मूल है। इससे बचने की प्रेरणा हमने जन, हम जन्म घुट्टी में पाई है। और जिन्होंने वो प्रेरणा पाई, निभाई, वे आज आगे बढ़ रहे हैं। और जो ये सब पाने के बाद भी गलत रास्ते को अपना रहे हैं, उनके जीवन में तो अनर्थ ही है, है कि नहीं? तो ऐसे अनर्थ से बचिए, परमार्थ को अपने जीवन का आदर्श बना करके चलिएगा तो वो जीवन की एक सार्थक उपलब्धि होगी। आज ज़्यादा <coughs> बोलने की स्थिति नहीं है, पर चारों शब्दों को आप समझिए, सूत्र के रूप में समझिए, स्वीकार कीजिए, एक प्रेरणा मिलेगी। बस आप क्या करना है ये मैं नहीं कहूँगा, बस इतना ख्याल रख लो, मुझे जीवन व्यर्थ नहीं करना, अनर्थ नहीं करना, व्यर्थ नहीं खोना और अनर्थ से बच के रहना है। ये दो बात भी आपके मन मस्तिष्क में अंकित हो गई तो फिर आपके जीवन की गाड़ी को कोई कहीं भी खतरा नहीं होगा। और इससे बचोगे तो हर कदम कदम पर खतरा है, ऐसा समझ करके चलना चाहिए। आज बावड़िया कला में हम लोगों का आना हुआ। भोपाल आगमन के पहले से ही, आष्टा से ही बावड़िया कला पीछे लग गया था। योग तो नहीं था, लेकिन कहते हैं अच्छे भाव से कोई कार्य करा जाए तो न बनने वाला योग भी बन जाता है।
अलग आ रहा था रास्ते में, लेकिन आप लोगों की भावना प्रबल थी। आज योग बन गया। मैंने सुना है यहाँ आप लोगों ने एक बड़ा भूखंड ले रखा है, आगे भी की योजना है, भव्य मंदिर बनाना चाहते हैं। आप बनाइए, शीघ्रातिशीघ्र आगे बढ़िए। ऐसे कार्यों में अपने द्रव्य को लगाने का ही कोई अर्थ है, नहीं तो व्यर्थ है। जिंदगी भर जोड़ा, एक दिन छोड़ा तो क्या अर्थ? बोलो, छोड़ने के लिए जोड़ो क्यों? गुरुदेव कहते हैं जुड़ो न जोड़ो, जोड़ा छोड़ो, जुड़ो तो बेजोड़ जोड़ो। बहुत गहरा अर्थ। जुड़ो न जोड़ो, धर्म से जुड़ो, धर्म से जुड़ो, जोड़ो मत। और जो जोड़ रखा है उसे छोड़ो, नहीं तो वो तुम्हें छोड़ देंगे। अपने जीते जी छोड़ दो तो सार है, नहीं तो छूटना तो पक्का है। और छोड़ने और छूटने में बड़ा अंतर है, पता है क्या अंतर है? आचार्य ज्ञान सागर जी महाराज ने बहुत अच्छी बात की। उन्होंने कहा छोड़ने और छूटने में उतना ही अंतर है जितना सुबह शौच से निर्वृत्त होने में और उल्टी होने में। सुबह जब शौच जाते हैं फ्रेश महसूस करते हैं, करते कि नहीं? क्यों? छोड़ के आए, शौच गए, छोड़ के आए, फ्रेश। लेकिन उल्टी हो जाए तो पूरे दिन जी मचलता है, मचलता है कि नहीं? क्यों? छूटा है। तो भैया अगर शौच नहीं जाओगे तो उल्टी की शिकायत तो होनी ही होनी है। जिनका पेट खराब होता है, जो छोड़ने में असमर्थ होते हैं, तो फिर छूटना शुरू हो जाता है। इसलिए जुड़ो न जोड़ो, जोड़ा छोड़ो। और जोड़ो तो किसको जोड़ो? बेजोड़ जोड़ो, अपनी आत्मा को जोड़ो। जो बेजोड़ है, जिसका कोई मेल नहीं, उसे जोड़ो। बेजोड़ को जोड़ो, ये तो जड़ है जिसे तुम जोड़ रहे हो। हाँ, अपने द्वारा जोड़ी हुई जड़ संपत्ति को यदि आप सही कार्य में नियोजित करते हो तो वह भी बेजोड़ बन जाता है। आपके लिए अवसर है। मैंने सुन रखा है बावड़िया कला तो अलग ही, यहाँ की कला बड़ी निखरी हुई है। तो मैं भावना भाता हूँ, आज जब मंदिर के दर्शन किए भगवान वासुपूज्य जी के, तो मुझे गुणायतन के चंद्र प्रभु भगवान याद आ गए।
काफ़ी कुछ साम्य, हालांकि देश में बहुत लोगों ने भगवान चंद्र प्रभु की प्रतिकृति बनानी चाहिए, पर पता नहीं क्या योग है, अभी तक कोई दूसरी कृति नहीं बन पाई, लेकिन फिर भी काफ़ी काफ़ी साम्य देखने को मिल रहा है। बड़ा आनंद आया। आप सबके अंदर ऐसी भावना बनी रहे, व्यर्थ को अर्थ दो, जो दे सके व्यर्थ को अर्थ, वही सिद्ध वही समर्थ। जो दे सके व्यर्थ को अर्थ, वही सिद्ध वही समर्थ। व्यर्थ को अर्थ दीजिए बंधुओं। अभी आप सबको एक अच्छे लाभ का प्रसंग बताया गया, सिद्ध चक्र महामंडल विधान, जीवन भर की साध पूरी करने का अद्भुत अनुष्ठान। बड़ा उत्साह है भोपाल वालों का। पहले दिन चौरानवे नाम आ गए थे, लेकिन कभी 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 अंतिम क्षणों में मैंने कह रखा था किसी को मना मत करना, पर कमेटी वाले कहे कि बाद में हाथ पांव लोग हम लोगों की बाल नोचेंगे, इसलिए मना कर दो। पता लगा दनादन दनादन कई लोग आउट हो गए। बहुत दुर्लभ है। अच्छे कार्य केवल चाहने से नहीं मिलते, जब तक पुण्य का नियोग नहीं होता तब तक अच्छे अवसर का लाभ नहीं मिलता। कल बता रहे थे महाराज जी सत्तर ही हुए, अब चौहत्तर हो गए, तीन और आ गए, सतहत्तर हो गए, तो हो जाएंगे चौरासी तो पूरे होने हैं, कमी नहीं होता है, लेकिन शीघ्राति शीघ्र लाभ लें और बढ़ चढ़ करके हिस्सा लें। अच्छे कार्य में सबसे आगे रहो और पाप के कार्य में सबसे पीछे। अरे हमने एक मंडल ले लिया, छुट्टी नहीं, एक मंडल में भी पीछे, सब जगह जब हम आगे रहने चाहते हैं तो ये तो परमार्थ का कार्य, इतना महद अनुष्ठान, अपनी समय, शक्ति और सुविधा अनुसार मुझे सबसे आगे रहना है। ये भाव रखो, यहाँ पीछे क्यों, इतने महद अनुष्ठान का पूरा लाभ मुझे लेना है, ऐसा मनोभाव आप सबको जगाना चाहिए। जगाते रहिएगा तो वो एक जीवन की बड़ी उपलब्धि होगी, वैसा प्रयास करें। दूसरी बात, अठारह तारीख को आपके नगर में एक नए इतिहास की रचना होनी। जवाहर चौक से श्री जी की भव्य शोभा यात्रा, जिसमें घट यात्रा और रथ यात्रा दोनों होगी।
और पालकी में भगवान विराजमान होंगे। एक साथ इक्यानवे श्री जी की कितनी भव्य छटा होगी आप कल्पना कर सकते हैं। अद्भुत दृश्य होगा वो। इससे पहले तो भोपाल की धरती में नहीं निकला। इसलिए मैं आप सबसे कहता हूँ, दुनियादारी के काम तो रोज करते हैं। 18 तारीख को जो लोग सिद्ध चक्र में सम्मिलित हो रहे वो तो होंगे ही, बाकी सब लोग अपने व्यावसायिक और कार्यालयीन कार्यों से मुक्ति पाकर, बच्चे अपने स्कूल से छुट्टी लेकर, शनिवार है, समय निकालकर इस कार्यक्रम में अपनी सहभागिता दें ताकि वो जिन शासन की प्रभावना का एक अच्छा उदाहरण बन सके। आप सबको सहभागिता देनी चाहिए, आसपास के लोगों को भी उसमें सम्मिलित होना चाहिए, अपूर्व उत्साह दिखना चाहिए और हर व्यक्ति को ये सोचना चाहिए कि मैं भगवान की पालकी में अपना कंधा दे सकता हूँ। हाँ, जो नंगे पांव होंगे और कुर्ता पैजामा पहने होंगे उनको पालकी उठाने का अवसर मिलेगा। धोती दुपट्टा की अनिवार्यता नहीं है, क्योंकि पालकी में धोती दुपट्टा जरूरी नहीं है, अपन चलाते रथ चलाते हैं ऐसे। बस आप सबको एक यूनिफॉर्म में आना है। महिलाएं भी केसरिया वस्त्र में आएगी, वो तो आ ही जाती हैं, पुरुषों को सुधारना पड़ता है। तो ये एक अच्छे उत्साह के साथ एक अच्छा परिदृश्य उभरे ताकि हम लोग वहाँ पहुंचकर ध्वजारोहण का पूर्ण लाभ ले सकें और फिर से निरंतर सिद्ध चक्र महामंडल विधान का वह पुण्य लाभ जिसके लो-, लोग वर्षों से प्रतीक्षा करते हैं, आपके द्वार पर सौभाग्य उतरा है। आपको चाहिए कि आप उसका फायदा उठाएं। जिनको भी लाभ लेना है बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले और अपने जीवन को आगे बढ़ाएं। इसी शुभ भाव के साथ मैं यहीं पर विराम ले रहा हूँ। चार पंक्तियाँ मंगल भावना की। मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
मंगल मंगल हो ये जगत में सब मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
कहीं क्लेश का लेश रहे ना, दुख कहीं भी हो।
कहीं क्लेश का लेश रहे ना, दुख कहीं भी हो।
मन में चिंता भय न सतावे, रोग शोक नहीं हो।
मन में चिंता भय न सतावे, रोग शोक नहीं हो।
नहीं बैर अभिमान हो मन में, क्षोभ कभी नहीं हो।
नहीं बैर अभिमान हो मन में, क्षोभ कभी नहीं हो।
मैत्री प्रेम का भाव रहे नित मन मंगलमय हो।
मैत्री प्रेम का भाव रहे नित मन मंगलमय हो।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
मंगल मंगल हो ये जगत में सब मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
मंगलमय हो प्रात हमारा रात सुमंगल हो।
मंगलमय हो प्रात हमारा रात सुमंगल हो।
जीवन के हर पल हर क्षण की बात सुमंगल हो।
जीवन के हर पल हर क्षण की बात सुमंगल हो।
घर घर में मंगल छा जावे जन जन मंगल हो।
घर घर में मंगल छा जावे जन जन मंगल हो।
इस धरती का कण कण पावन ओ मंगलमय हो।
इस धरती का कण कण पावन ओ मंगलमय हो।
मंगल मंगल हो ये जगत में सब मंगलमय हो।
मंगल मंगल हो ये जगत में सब मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
सब जग में मंगल बढ़े टले अमंगल भाव है प्रमाण की भावना सब में हो जय बोलो परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज।
सद्भाव।